वूच Entwicklung नमस्कार मैं भूमद्रपंड हैं हिंदी चल में आप सब का हर्तिक सवाथ करता हूं ऑर अभी तक आप यह चेनल को सब्सक्राइब कीया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेई सांति बेल आइकनों का दबारा ना भूले ताकि मेरे प्रत्यक वीडियोग अप्डेट्स आपको मिलते रहे हैं बहुत लंबे समय से मेरे छात्रों की वर से यह रोदा रहा था कि मैं UGC NET JRAP का एक सीरीज चालू करूँ तो आज यह मेरा उसी पहले भी मैं इस पर लेक्शेर अप्लोड कर चुका हूँ मेरे प्लैलिस्ट में जाकर देख सकते हैं UGC NET JRAP यह कंटीनी चलेगा और यह जो मेरा लेक्शेर है यह असिस्टेंट प्रोफेसर हिंदी जाम के लिए भी समान रुप से उप्योगी है और इस बीच मैं इसमें कुछ SORTS भी अप्लोड करूँगा उसका फादा यह होगा कि आप एक मिनाट से भी कम समय में एक प्रस्न तयार कर पाएंगे तो मेरे जितने भी SORTS हैं आप से अंरोध है कि आप उन्हें भी जाकर जरूर देखें तो कि एक मिनाट में यह आपका एक प्रस्न वहाँ पर तयार हुए आता है प्रस्न जरूर आपकी परिच्छा में आपको मिल जाएंगे तो देखते हैं हिंदी भाषा का उद्भाव और विकास कैसे हुआ भारत में मुक्षि रूप से आर य परिवार एवं दरमीड परिवार की भाषाइं बोली जाती हैं उत्तर भारत में जो भाषाएं बोली जाती हैं उन्हें हम कहते हैं कि आरे परिवार की भाषाएं हैं और दक्षिड भारत की जो भाषाएं हैं वे कौन सी हैं द्रमिड परिवार की भाषाएं जैसे तमील है तेलगू है मलयालाम है कन्नड है इत्याजी दक्षिड भारत की जो भाषाएं हैं वे द्रमिड परिवार की भाषाएं और उत्तर भारत की जो भाषाएं हैं उन्हें कह राता है आरे परिवार की भाषाएं उत्तर भारत की आरे भाषाओं में संस्क्रिट सबसे प्राचीन है जिसका प्राचीन तम रूप रिग वेद में मिलता है और इसी की उत हमें को फार्णाजी वुत्रादिकार के रूप में प्राप्थ होता है । इस प्रकार शुरुबात कहां से हुई हिंदी की संस्क्रित से हुई है, और संस्क्रित का सबसे प्राचींत्न रूप कहां पर मिलता है अब भारती आरे भाशाओं के काल को मोटे तोर पर तीन काल खंड़ में विभाधित किया गया है इनके विकास क्रम को वे कौन-कौन से है प्राचीन भारती आरे भाशा काल इसकी समय सिमा है कुछ किताबों में आपको दूसरी जानकारी भी मिल सकती है लेकिन वर्तमान में भाशाओं ज्यानिकों नहीं हमान लिया है कि प्राचीन भारती आरे भाशा का योकाल है वह पंद्रा सव इसकी समय का समय काप से चलू होता है पाच सव इस्ता पूरवत से यह शुरू होता है और एक जार इस्वी तक चलता है मद्य भारती आरे भाशा काल इसके बाद आधुनिक भारती आरे भाशा काल इसका समय सुरू होता है एक जार इस्वी से और आप तक जारी है तो हिंदी का प्रादुर्भाव इसी समय होता है अपब्रहन से तो इस प्रकार भारती आरे भाशा काल को मोटे तवर पर तीन खाल कंडों में विभाडित किया जा सकता है अब हम देखते हैं प्राचिन भारती आरे भाशा काल में क्या विकास हुआ किस प्रकार भाशा का विकास हुआ तो प्राचिन भारती आरे भाशा काल जिसकी समय सिमा है 1500 इसा पूरव से लेकर 500 इसा पूरव तक इस समय क्या हुआ इस समय प्राचिन भारती आरे भाषा काल में वैदिक संस्क्रित और लौकिक संस्क्रित ये दो भाषा थी वैदिक संस्क्रित और लौकिक संस्क्रित थी प्राचिन भारती आरे भाषा काल में और इसी समय चारों वेद लिखे गए रिगवेद, साम वेद, यजूर वेद, गुस्त चटेए इस:「 Kālu की भाषा योगात्माग्थी प्र काल की भाषा क्या थी? योगात्मागी ती मतल्ल़ इसky 카ल की भाषा क्या क्या थी? योगात्माग्थी. मतला इसमें यो परसरक्र outta विभक्ति इसके साथ में जूड़े रहते थे, शब्दों में धातुरूप सुरक्षित थे, धातुरूप जो आप संस्कित में पढ़ते थे, बाल का है बाल का हूँ, यह ना गम गच, तो यह शब्दों में धातुरूप सुरक्षित थे, भाषा में संगीत आत्मक्ता थी, प विशेस्था हैं जो प्राया परिष्छा में पूची जाती है, इन में से कौन सी विशेस्था नहीं थी, प्राचिन भारती आरे भाषा होगी, तो सभी चीलें को आपको डीपली अध्यन करना है, पदों का इस्थान निश्वित नहीं था, कोई भी पद कहीं भी रखा जा सकत प्राचीन भारती आरे भाशाकाल, अब हम देखते हैं, इस समय किस प्रकार की इस प्रकार मध्य भारती आरे भाषाकाल में भी तीन प्रकार की भाषाएं विक्सित हुई थी हमने प्राचिन यहां पर हमने सबसे पहले क्या दिखा प्राचिन भारती आरे भाषा काल इस समय की दो भाषाएं थी वैदिक संस्कृत और लोखिक संस्कृत इसके बाद मद्य भारती आरे भाषा काल में तीन प्रकार की भाषाएं विक्सित हुई है और इसकी समय सीमा है 500 इसा पूरों से लेकर 1000 इस्वी तक मद्य भारती आरे भाषा काल में कौन-कौन सी भाषा विक्सित हुई थी पाली भाषा थी पाली भाषा पाली भाषा की समय सीमा है 500 इसा पूरवस लेकर एक इस्वी तक तो ये बहुत धर्म की भाषा थी और बहुत धर्म के जितने भी धार्मी गरंत लिखे गए हैं बहुत धर्म के जो भी उपदेश हैं वे पाली भाषा में हमको उपलब्ध होते हैं और इसकी समय सीमा है 500 इसा पुरुवस लेकर 1 इसवी तक इसके बाद आती है प्राकृत भाषा प्राकृत भाषा का कालकंडा है 1 इसवी से लेकर 500 इसवी तक ेसके बाद अपभरंश भाषा जिससे हिंदी और अन्या आधिनिक भारती भाषा हैं विक्सित हुई है अपभरंश भाषा का समय है 500 इसवी से लेकर 1,0 इसवी तक यह अपभरंश भाषा मद्य भारती आरे भाषा काल के तीसरी भाषा है अब यह कुछ महत्पोन बिंदू है जो आपको याद रखना है तो सबसे पहले जो पाली भाषा जिसकी समय सिमा है 500 इसा पूरो से 1 के स्वी तक पाली भाषा को मागदी भाषा भी कहा जाता है इसको ध्यान में रखना है इसे याद रखना है यह बहुत धर्म की भाषा है और बहुत साहित्य पाली भाषा में लिखा गया है और त्री पिटक बहुत धर्म के जो तीन प्रमुगरंथ हैं पिटक जिन्हें कहा जाता है, इनके नाम है सुत्य पिटक, विनाय पिटक और अभिधम पिटक, यह पाली भाषा में लिखे गए हैं, तो बहुत दर्मा की भाषा हो गई पाली, इसके बाद जो प्राकृत भाषा है, प्राकृत भाषा बोल चाल की भाषा थी, प्राकृत भा और इसे कारण पंडितों में प्रचलीत नहीं। या शूर शूर सेयं जनपत में बोली जाती थी मतलब अलग अलग जनपदों में भाडित था उस समय हमारा भारत तो मतुरा और शूरसेन जनपद में शूरसेन ही बोली याती थी इसे मध्यदेश की बोली भी कहा गया है इन सब बातों को आपको याद करना है यह सबी किताबों में मिल जाएगा आपको टेंसल लेने के जरूत नहीं है पैशाची प्राकृत इसके बाद जो दूसरा प्रकार है प्राकृत का बाद है पैशाची प्राकृत या उत्तर पस्ची में कस्मीर के आश्पास की भाषा थी और तीसरा है महाराष्टी प्राकृत इसका मूलिस्थान कहां था महाराष्ट था इसके बाद है अर्ध मागदी प्राकृत या मागदी और शारसैनी इन दोनों के बीच के छेतर की भाषा थी जहां पर मागदी बोली जाती थी जहां पर शारसैनी बोली जाती थी उसका बीच का कुछ एरिया था वहाँ पर अर्ध मागदी प्राक्रित का प्रयोग किया जाता था इसके बाद जो मागदी प्राक्रित है यह मगद के आसपास प्रचलित भाषा थी है मगद के आसपास की भाषा मागदी प्राक्रित है अब जो अपब्रहंस भाषा है अपब्रहंस भाषा ये अवहट हो गया अवहट हो गया अवहट देश भाषा देशी भाषा आधियनेक नामों से अपभ्रांस भाषा को पुकारा गया है इसके बाद अपभ्रांच शब्द का शाब्दी कर्थ क्या होता है अपभ्रांच शब्द का शाब्दी कर्थ होता है बिगड़ा हुआ या गिरा हुआ अपभ्रांच का शाब्दी कर्थ है बिगड़ा हुआ या गिरा हुआ मतब भाषा का जब इस्तर गिर जाता है मतब विद्वान वर गए तो विद्वान की जो भाषा थी जो आचारे थे उस समय जो पंडित थे उनकी जो भाषा थी जो एडिक्ट छास की भाषा थी अब जात्यवर्ग की जो भाषा थी, वह संस्कृत थी, लेकिन जब उस संस्कृत का इस्तर धीरे धीरे गिरता जाता है, और वो आम बोल चाल की भाषा हो जाती है, समयने जनता की जब भाषा हो जाती है कोई भाषा, तो उस समय जो पंडित थे, जो विद्वान थे, उसने उ अपनी पूस्तक हिंदी भाषा का उद्भाव ये उद्भाव है उद्गम लिखा हुआ है हिंदी भाषा का उद्भाव और विकास इसमें अपब्रांस का जन्मकाल 700 इसे इसी कार किया है Dr. Namur Singh ने अपने गरंथ ये प्राया परिचा में पुछा रहता कि ये किसकी कृती है हिंदी के विकास में अपऱ भृंस का योगदान किसकी कृती है Dr. Namur Singh की कृती है और इसमें इसमें इन्योंने अपःभरंस का जन्म का आलमाना है साथ सो इस्वी सिकार किया इनोंने इनको आपको याद उठना है इसके बाद डॉक्टर भोलानात्युआरी भारत के जाने मैंने भाषावा ग्यानिक है इनके मतानुसार अपब्रांस का जन्म 500 इस्वी के आसपास माना जाता है तो इन्हें के मत को मान लिए गया है डॉक्टर भोलनातिवारी क्योंकि यहां हमने देखा है कि अपब्रांस की सुरुवात कब से होती है 520 से 1000 इस्वी तक अपब्रांस का समय काल माना जाता है योग कि डाक्टर भोलनातिवारी जो है भारत के बहुत बड़े भाशावीद हैं अब अपब्रांस का प्रयोग कालीदास के नाटक विक्रमोरवशी में निम्नवर्ग के पात्रों द्वारा किया जाता है यह जो संस्कृत नाटक है कालीदास उसमें जो फद्धानर जो पात्र हैं निम्नवर्ग के जो पात्र हैं उनके द्वारा जित भाशा का प्रयोग के जाता है वो अपब्रांस भाशा है इसी परकर छट्वी शताब्दी के जो अलंकारवादी आचारे हुए हैं भामा भामा आचारे भामा ने भी अपब्रांस का उल्लेक संस्कृत यवाम प्राकृत के साथ करते हुए इसे कावियोप योगी भाशा बताया है तो इस पर आप समझ सकते हैं कि यह इसकी प्राजीनता को दर्शारा है कि 500 इस्वी से अपब्रांस की सुरुवात हो चुकी थी अब यह तीसरा है आधनिक भारती आरे भाशाकाल जो एकजार इस्वी से लेकर अब तक जारी है अभी जो हम जीज भाषा का प्रयोग करते हैं वह आधनी कारे भाषा काल है और यह एक हजार इसी से अब तक चालू है अब देखिए यहाँ पर हम पड़ चुके हैं कि अपभरांस का साहित्य में प्रयोग यद्यपी अपभरांस की समय सीमा एक हजार इसी तक मानी गई है लेकिन अपभरांस का साहित्य में प्रयोग बारा सा इसी तक हुआ यद्यपी इस काल यद्यपी इसका काल पांच सा इसी से एक हजार इसी तक ही माना जाता है यद्यपी अपभरंस जो भाषा है उसकी समय सीमा 500 इस्वी से 1000 इस्वी तक मानी जाती है लेकिन 1200 इस्वी तक इसका प्रयोग साहित में होता रहा है अब यह बहुत ही महत्पूर्णा है 1000 इस्वी के आसपास हिंदी का प्रयोग साहित में आरब हो चुका था किन्त कुछ काल बात तक भी अपभरंस का प्रयोग साहित में होता रहा तो आप हिंदी की सुरुवात कब से मान सकते हैं 1000 इस्वी से मान सकते हैं अब यहां पर जो भी बातें बता रहा हूं सभी बातें महत्पूर्णा है जो आदुनिक आर्य भाषा हैं आदुनिक भारती जो आर्य भाषा हैं जो प्रया उत्तर भारत में प्रचली थें आदुनिक भारती आर्य भाषाओं का विकास इसी अपभरंस भाषा से हुआ है और हिंदी का विकास भी इसी अपभरंस भाषा से हुआ है अता हिंदी की जन्नी क्या है अपब्रांश है हिंदी को किस ने जन्म दिया है अपब्रांश ने जन्म दिया है ये बहुत ही महत्पुर्णा है जो प्राया परिक्षा में पूछा जाता है इसको आपको पूरा वार्ट वार्ट आपको याद करना है वैसे मेरा पूरा नोट्स महत्रपुर्णा है आपके लिए उत्तर भारत में अपबरांस के 7 छेत्री रूप आंतरार प्रतली थे जिनसे आधुनिक भारती आरे भाषाओं का कलंतर में विकास हुआ और इनका विवराण इस प्रकार है उत्तर भारत में अपबरांस के 7 छेत्री रूप प्रतली थे और इ इस कॉलम में है, किस अपबरंट से कौन सी आरे भाशाओं ने जनमर लिया, पहला है शवर्ण शैनी अपबरंट से जन्म लेने वाली आरे भाशा है कौन कौन सी है पश्चिमी हिंदी राजिस्थानी और गुजराती बाद में हम और डीटेल में पढ़ेंगे इसके बारे में इसके बाद दो पैशाची अपब्रांस है पैशाची अपब्रांस है जन्म लेने वाली आरे भाशा है कौन सी है पं इस प्रकार हिंदी एवं अन्य भारती आरे भाषाओं का विकास भी अपभरांस के शेत्री रूपों से हुआ तो आज हम जिस हिंदी और जिस अन्य भारती आरे भाषाओं का प्रयोग करते हैं उनका जन्म अप भरंश के इनी साध शेत्री रूपों में से किसी ने किसी रूप से हुआ है और इस विवेचन के अधार पर उपर हमने जो विचार विमर्श किया जो डिसकसन किया इसके अधार पर हम भाषाओं के कर्मिक विकास को इस प्रकार समझ सकते हैं कि भाषाओं का विकास कैसे हुआ भाषाओं का विकास कैसे हुआ कैसे भाषा विक्सित होते हुए संस्कृत से आध हम तक आई सबसे पहले हो गया वैदिक संस्कृत सबसे प्राचीन भाषा है वैदिक संस्कृत इसके बाद आई संस्कृत संस्कृत के बाद आने वाली जो भाषा है विक्सित होने वाली भाषा है वह है पाली पाली के बाद विक्सित होने वाली भाषा है प्राकृत प्राकृत के बाद विक्सित होने वाली भाषा है अपबरंस और अपबरंस से ही हिंदी तथा अन्य भारती आरे भाषाओं का विकास हुआ और इस पकर हिंदी भाषा की उत्पत्ती मूलत शहर सैनी अपबरंस से हुई है इन सारी बातों को परिच्छा में पूछा राता है परिच्छा के दिष्टि से मेरा आज का लेक्चर बहुत ही मात पूर्णा है और यह किवल UGC नेट जे आरेप के लिए नहीं बलकि जितने भी जितने भी कॉमडिशन ही जाम सोते होंगे परिचा असिस्टेंट प्रोफिसर के लिए टीजीटी पीजीटी के लिए जिसके भी उसके लिए मेरा आज का लेक्चर समान रुप से उप्योंगी है तो कमेंट बाक्स में कमेंट लिक के जुरू बताएं कि मेरा आज का याल एपिसोड आपको कैसा लगा सांति अदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें अपने मित्रों के सांथ सेयर करें यह से लाइक करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्यक वीडियो का अबडेट्स आपको मिलते रहें धन्यवाद